Johar Hazaribagh, मैं फैज़ अनवर, आप देख रहे हैं joharhazaribagh। अभी कुछ ही देर में इंडिया और पाकिस्तान के बीच T20 मैच दुबई में होने वाला है। बहुत दिनों के बाद ऐसा मौका मिला है जब भारत और पाकिस्तान के बीच T20 मैच खेला जाएगा। तो नाइन्टी सिक्स से अगर हम लोग देखें तो 96 में एक मैच हुआ था इंडिया और पाकिस्तान के बीच में वर्ल्ड कप में। क्वार्टर फाइनल मैच था जिसमें वेंकटेश प्रसाद ने आमिर सोहेल को क्लीन बोल्ड कर दिया था। आमिर उस, उसके पहले क्या हुआ था कि पाकिस्तान के आमिर सोहेल ने एक चौवा मारा था पंद्रह पंद्रह ओवर के बीच में, और उस चौवा मारने के बाद, चौका मारने के बाद प्रसाद को बैट दिखाया था। बैट दिखाया था कि लुक वही है तुम्हारा जगह, ऐसे करके दिखाया था। और उसके अगले ही गेंद में चौदह ओवर पाँच बॉल हो रहा होगा, पंद्रह ओवर का पहले पावर प्ले होता था, और उसके अगले ही गेंद में वेंकटेश प्रसाद ने आमिर सोहेल को ऑफ स्टंप उखाड़ दिया, क्लीन बोल्ड कर दिया। और प्रसाद का जो रिएक्शन था, जनरली वो वैसे होते नहीं हैं, लेकिन उनका जो रिएक्शन था उसने कहा भाग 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 भाग, आमिर सोहेल को ऐसा भगाया कि ऐसा शायद पहले कभी नहीं हुआ। प्रसाद वैसे स्वभाव के नहीं थे। तो जब उस टाइम में मैच होता था 96 में वर्ल्ड कप जब मैच होता था, तो उस टाइम में इंडिया और पाकिस्तान के बीच में बहुत टेंशन रहता था, बहुत टेंस होते थे। अगर इंडिया मैच हार रही है या फिर पाकिस्तान मैच हार रहे हैं, पाकिस्तान की टीम हार रही है, तो पाकिस्तान में टीवियाँ लोग टीवी जो है, टीवी टेलीविज़न जो है वो फोड़ देते थे, ऐसी news आती थी, लोगों का हार्ट अटैक हो जाता था, तो ऐसा होता था। अभी तो ऐसा नहीं है। अभी कुछ दिन पहले जब दुबई में एक वीडियो फुटेज आया कि पाकिस्तानी फैंस जो है वो रोहित शर्मा रोहित शर्मा के साथ बात कर रहे थे, मुस्कुरा रहे थे, आपस में मिल रहे थे। तो अब तो माहौल काफ़ी चेंज हो गया है, लेकिन क्रिकेट मैदान में अभी भी ये माहौल रहता है, टेंशन का माहौल होता है जब भी इंडिया पाकिस्तान के बीच मैच होता है। तो मैं बात कर रहा था बड़े टूर्नामेंट्स में जब भी इंडिया पाकिस्तान खेलती है तो इंडिया हमेशा हमेशा भारी रहती है। जैसा कि वर्ल्ड कप में सात मैच खेली है पाकिस्तान ने इंडिया से वर्ल्ड कप में और सब में हारी है। पाकिस्तान को हराने में वर्ल्ड कप में इंडिया हमेशा आगे रही है और एशिया कप में भी प्रदर्शन ऐसे ही रहा है। अभी कुछ साल पहले चैंपियंस ट्रॉफी में 2017 में शायद पाकिस्तान ने इंडिया को हराया था। बस वही एक बड़ा टूर्नामेंट था जिसमें पाकिस्तान ने अच्छा परफॉर्मेंस किया था। उसके बाद बड़े टूर्नामेंट में कभी भी परफॉर्मेंस नहीं दे पाया है पाकिस्तान। आइए कुछ स्टैट्स जानते हैं हम लोग। इंडिया पाकिस्तान का भी मैच जो है वो कब से शुरू हुआ, कुछ देर साढ़े सात बजे से आज है। T20 live आप देख पाएंगे, बहुत दिनों के बाद हो रहा है एशिया कप का इंडिया और पाकिस्तान के बीच में। तो लोग बहुत उत्सुक हैं इस मैच को देखने के लिए। आपको बता दूं कि उन्नीस सौ बावन में पहली बार खेला गया था इंडिया और पाकिस्तान के बीच में, वो टेस्ट मैच खेला गया था। और अभी तक टेस्ट में पाकिस्तान और इंडिया के बीच में 59 उनसठ मैच हो चुके हैं, जिसमें भारत ने नौ जीते हैं, पाकिस्तान ने बारह जीते हैं, अड़तीस मैच ड्रॉ हुए हैं। और वनडे में ओडीआई वनडे इंटरनेशनल में 132 मैचेस हुए हैं टोटल इंडिया और पाकिस्तान के बीच में। इंडिया ने 55 मैच जीते हैं और पाकिस्तान ने तिहत्तर मैच जीते हैं, चार ड्रॉ हुए हैं। टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में जो अभी होने वाला है टी ट्वेंटी, उसमें नौ मैच हुए हैं टोटल इंडिया और पाकिस्तान के बीच में, जिसमें छः जीते हैं इंडिया ने और दो जीते हैं पाकिस्तान ने, एक मैच टाई हुआ था। टी ट्वेंटी का जब बात आ रहा है तो आपको बता दूं कि पहला टी ट्वेंटी फाइनल जब भारत ने जीता था तो उसमें पाकिस्तान और इंडिया के बीच था, जो लास्ट ओवर में लास्ट ओवर तक मैच चला गया था और मिसबाहुल हक ने जो लेग में शॉट मारा था वो कैच आउट हो गए थे। तो वो धोनी की कप्तानी में इंडिया ने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीता था, वो लाजवाब था, वो परफॉर्मेंस कोई भूल नहीं सकता है। और पाकिस्तान ऐसा लग रहा था कि मैच जीतने वाला है, लेकिन फिर भी लास्ट ओवर में उनसे वापस ले लिया गया था, तो वो परफॉर्मेंस कभी नहीं भूला जा सकता है। और धोनी के हाथ वो वर्ल्ड कप जो लगा था वो jharkhand वासियों के लिए भी बहुत बड़ी बात थी। उसके बाद आपको बता दूं कि वर्ल्ड कप में सात मैचेस हुए हैं इंडिया और पाकिस्तान के बीच में और सातों इंडिया ने जीता है। अभी तक एक भी पाकिस्तान वर्ल्ड कप के मैचेस में आ, इंडिया को नहीं हरा पाया है, तो इसमें बहुत बड़ी उपलब्धि है। बड़े मैचेस में, प्रेशर मैचेस में इंडिया जीता है। और टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में छः मैचेस हुए हैं टोटल, जिसमें इंडिया ने चार जीते हैं और पाकिस्तान एक ही जीत पाया है और एक टाई हुआ था उसी first world cup first tournament में, फर्स्ट टी ट्वेंटी टूर्नामेंट में टाई हो गया था इंडिया और पाकिस्तान के बीच में, जिसमें बॉल आउट हुआ था। तो बॉल आउट में सहवाग ने भी आउट कर दिया था और आपके रॉबिन उथप्पा ने भी विकेट लिया था और पाकिस्तान के दिग्गज जो बॉलर थे उन्होंने मिस कर दिया था स्टंप। तो वहाँ तक भी मैच जा चुका है। एशिया कप की बात करें, जो अभी एशिया कप होने वाली है, उसमें तेरह मैचेस हुए हैं टोटल। इंडिया ने सात जीते हैं और पाकिस्तान ने पाँच जीते हैं, एक ड्रॉ हुआ है। एशिया कप टी ट्वेंटी की बात करें तो एक ही मैच हुआ है अभी तक दोनों के बीच में और एक इंडिया ने ही जीता है, पाकिस्तान ने एक भी नहीं जीता है। तो यही था अभी तक का कंडीशन। आपको मैं बता रहा था कि उन्नीस सौ बावन में पहली बार शुरू हुआ था टेस्ट मैच और आखिरी टेस्ट मैच जो इंडिया और पाकिस्तान के बीच में हुआ वो 2007 और 8 के बीच में हुआ। 22 नवंबर 2007 को हुआ था, टूर्नामेंट हुआ था इंडिया में। और ओडीआई वनडे वनडे की बात करें तो 1978 में पहला जो मैच हुआ था इंडिया और पाकिस्तान के बीच में एक अक्टूबर 1978 को हुआ था, पहला टूर्नामेंट। और इधर आखिरी टूर्नामेंट जो हुआ है वनडे में वो 2013 में हुआ है। सीरीज़ की मैं बात कर रहा हूँ। टी ट्वेंटी इंटरनेशनल सीरीज़ एक ही हुआ है अभी तक, 25 दिसंबर 2012 को हुआ था ये सीरीज़।
और उसके बाद फिर बहुत सारे स्टैट्स हैं तो आप लोगों को कौन सा मैच पसंद है इंडिया और पाकिस्तान के बीच में जो सबसे यादगार, मेरा तो सबसे यादगार मैच वही था 1996 वर्ल्ड कप का क्वार्टर फाइनल, जब वेंकटेश प्रसाद ने आमिर सोहेल को क्लीन बोल्ड कर दिया था। आमिर सोहेल ने एक चौका मारा था और बहुत अच्छी बैटिंग चल रही थी पाकिस्तान की। चौदह पंद्रह ओवर में लगभग सौ रन पार कर चुके थे। सईद अनवर और आमिर सोहेल बैटिंग कर रहे थे और वेंकटेश प्रसाद को चौवा मार के लगातार बोला कि हर बॉल मैं वही मारूँगा, ऐसा आमिर सोहेल ने कहा। उसके बाद अगली ही गेंद में वेंकटेश प्रसाद ने आमिर सोहेल को क्लीन बोल्ड कर दिया था और क्लीन बोल्ड करके ऐसा भगाया कि प्रसाद का ऐसा एक्सप्रेशन कभी नहीं किसी ने देखा था। तो वो मैच बहुत यादगार है। उसके बाद 99 में मैचेस हुए जिसमें सचिन ने 91 रन बनाया था। उसके बाद फिर जितने भी वर्ल्ड कप के मैचेस हुए उसमें पाकिस्तान को लगातार हार मिली है। देखिए आज बहुत जल्द साढ़े सात बजे इंडिया और पाकिस्तान के बीच में टूर्नामेंट होने वाला है। अगर आपका कोई favourite मैच आपको लगता है कि इंडिया और पाकिस्तान के बीच में हुआ है तो वो आप कमेंट कर सकते हैं, बता सकते हैं और शेयर कर सकते हैं। पहले बीच में एक एडवर्टीज़मेंट भी चलता था, याद कीजिएगा वर्ल्ड कप के दौरान, मौका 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 मौका, मतलब इस बार मौका है पाकिस्तान को, पाकिस्तान पे एक मीम बिल्कुल है ये वाला कि मौका है मौका है, अब मौका है, मतलब सात बार वो वर्ल्ड कप में हार चुके हैं तो एक ऐड निकला था कि मौका है मौका, इस बार मौका है। तो उन इस तरह से इमोशनली उन्हें दिखाया गया है कि शायद इस बार वो जीत पाएँगे जीत पाएँगे, लेकिन अब वो मोमेंट को चार्ज करने के लिए, एक माहौल बनाने के लिए ये सब एडवर्टीज़मेंट निकला था। लेकिन अब वो माहौल नहीं है, अब उस तरह के एडवर्टीज़मेंट नहीं देखने को मिलते हैं और उतना चार्ज नहीं है इंडिया पाकिस्तान का मैच, उतने ज़्यादा मतलब उतना ज़्यादा अब नहीं है, क्योंकि लोगों के रुझान अब टी ट्वेंटी की आईपीएल जब आ गई उसके बाद से ख़त्म हो गया। पहले क्या था, पूरे मोहल्ले में एक टीवी टीवी होता था, टेलीविज़न सेट होता था, नेट नेट नहीं होता था, इंटरनेट का ज़माना नहीं था, लोग एक जगह बैठ के पूरा मैच एंजॉय करते थे और अपनी टीम को सपोर्ट करते थे और भारत में गज़ब का माहौल होता था इंडिया और पाकिस्तान के बीच मैच का। लेकिन आजकल लोगों को, बहुत लोगों को तो पता भी नहीं होगा कि आज टी ट्वेंटी मैच है और वो मैच दुबई में होने वाला है। तो आज यही बस इंतज़ार कीजिए, कुछ देर के बाद इंडिया और पाकिस्तान का मैच, मज़ा कीजिए और होपफुली आज इंडिया जीते और जीत कर फिर से पुराना दौर अपना याद कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद। मैं फैज़ अनवर, joharhazaribagh.